Navbharat today की वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए चैनल को करें like, subscribe and don't forget to hit the bell icon.
Bollywood singer Mika Singh के लिए कल का दिन बेहद ही अजीब रहा, जहां कल सुबह मीका का गाना आंख मारे रिलीज हुआ तो वहीं शाम होने तक उनको ये खबर मिली कि दुबई पुलिस ने उन्हें यौन उत्पीड़न के मामले में हिरासत में ले लिया है। बताया जा रहा है कि मीका पर ब्राजील की एक 17 साल की मॉडल को अश्लील मैसेज भेजने का आरोप है। दरअसल मीका अपने सिंगिंग परफॉर्मेंस के सिलसिले में दुबई गए हुए थे, जिसके बाद दुबई पुलिस ने इस बात की पुष्टि करते हुए ये बताया कि उन्होंने मीका को हिरासत में ले लिया है। वहीं मीका की गिरफ्तारी के बाद से ही उनके दोस्त उन्हें जमानत दिलवाने की पुरजोर कोशिशें कर रहे हैं। वैसे आपको बता दें कि ये मीका के लिए कोई नई बात नहीं है। मीका हमेशा से ही ऐसे विवादों में घिरे रहने के लिए जाने जाते हैं। इससे पहले 2015 में दिल्ली में एक कार्यक्रम के दौरान मीका ने एक डॉक्टर पर हाथ उठा दिया था, जिसके बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया था। इसके अलावा 2014 में उन पर हिट एंड रन का केस दर्ज किया गया था, जब उन्होंने कथित तौर पर अपनी गाड़ी से एक ऑटो रिक्शा को टक्कर मारी थी। साथ ही 2006 में राखी सावंत को जबरन किस करने का वाकया तो जग जाहिर है। अब देखना यह है कि हर बार की तरह क्या इस बार भी मीका इस कंट्रोवर्सी से आसानी से निकल पाते हैं या नहीं। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए नवभारत टुडे।